जहां अहम और वहम जिन्दा रहते हैं, वहां प्रेम और हम के रिष्टे मड़ जाते हैं सुन्दर मन के बिना, सुन्दर चेहरा काँच की आँख जैसा है वह चमत तो सकती है, लेकिन देख नहीं सकती प्रार्थना सब्दों से नहीं, इर्दै से होनी चाहिए क्योंकि इस्वर उनकी भी सुनते हैं, जो बोल नहीं सकते नियत से इस्वर खुस होते हैं, और दिखावे से इंसान या आप पर निर्भर है कि आप किसे प्रसंद करना चाहते हैं बहूत बोलने वाला इंसान अगर चुप हो जाए तो समझ लेना चोट बहुत गहरी लगी है कभी गिड जाओ, तो खुद ही उठ जाना क्योंकि लोग सिर्फ गिरे हुए पैसे उठाते हैं, इंसान नहीं आप के पास समय बहुत सिमित है इसलिए किसी और की जिन्दगी जीने के चक्कर में अपना समय बरबाद ना करे ढलना तो एक दिन सभी को है, चाहे इंसान हो या सूरज मगर होसला सूरज से सीखो, रोज ढलके भी हर दिन उम्मीद से निकलता है सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो पर मात्मा तुम्हें बाहर से नहीं, बलकी अंदर से जानता है तंभल कर चलना सीख लीजिए, यहां गिराने वाले कभी कभी नहीं, बलकी हर रोज मिलते हैं जब बात जरूरत की हो, तो जुबान सब की मीठी हो जाती है कभी कभी कस्तियां भी बच जाती है, बड़े से बड़े तुफान में पर अक्सर हस्तिया डूब जाती है, अपने ही अभिमान में हो सके, तो अकेला रहना सीख लो, जिस पर आप सबसे ज्यादा डिपेंड रहोगे वही आपको सबसे ज्यादा हर्ट करेगा कुछ लोग बड़े तो हो जाते हैं, पैसे भी खूब कमा लेते हैं, लेकिन उनकी सोच गोटी ही रह जाती है अक्सर खो देने के बाद ही खयाल आता है, कि कितना कीमती था, समय ब्यक्ति और संबंध चलो जिन्दगी के सफर को एक नया मोर देते हैं, जो हमें नहीं समझते, हम भी उन्हें समझना छोड़ देते हैं याद रखना, मन वो सफेद कपड़ा है, जिसे जिस रंग में डुबो दोगे, उस पर वही रंग चड़ जाएगा शुक्डिया उन लोगों का, जिन्होंने मेरा साथ छोड़ दिया, उन्होंने मुझे सिखाया कि कोई भी रिस्ता हमेशा के लिए नहीं होता जिन्दगी में हम कुछ नया इसलिए भी नहीं कर पाते, क्योंकि हमें लगता है कि दूसरे नहीं कर रहे हैं, तो हम कैसे कर सकते हैं याद रखना, जिस इनसान के पास सब्र की ताकत है, उससे कोई मुकाबला नहीं कर सकता रिस्ते बना कर भी क्या कर लोगे, जब सामने वाले का इरादा ही रिस्ता ना निभाने का हो कीचर और लीचर दोनों से बचने का प्रयास कड़े, एक दन खराब करता है और दूसरा मन जो आपकी बुडाई करते हैं, उन्हें करने दो, क्योंकि बुडाई वही करते हैं, जो बड़ाबड़ी नहीं कर सकते सबसे बहतरीन नजर वो है, जो अपनी कमियों को भी देख सके क्योंकि नीन्द तो रोज खुलती है, रन्तु आके कभी कभी हद से ज़्यादा मीठा होने का नुकसान, गन्ने से बहतर कौन जानता होगा, जिसे रोज काटा और निचोडा जाता है, वो भी आखडी बुंद तक मेढक को चाहे सोने की इट पर भी बैठा दो, वो छलांग नाले में ही लगाएगा, दुनिया में कुछ लोग भी ऐसे ही होते हैं, जीवन की वास्तविक्ता कभी नहीं बदल सकती, क्योंकि समय हमें वहीं ले जाता है, जहां हमारा जाना तय होता है, कागज अपनी किस्मत स से उरता है, और पतंग अपनी काभीलियत से उरती है, इसलिए किस्मत साथ दे या ना दे, पर काभीलियत जरूर साथ देती है, कुछ कर गुजरने के लिए मौसम नहीं, बस मन चाहिए, रास्ते तो अपने आप बन जाएंगे, बस होसलों का धन चाहिए, केवल पैसों से आ होते हैं, जीवन उसी का मस्त है, जो स्वैंग के काड़ी में ब्यस्त है, बड़े सान वही है, जो दूसरों की खुशियों से त्रस्त है, सब को अपना जीवन बदलने के लिए समय मिलता है, पर समय बदलने के लिए दुवाड़ा जीवन नहीं मिलता, जरूरी नहीं कि दु वक्त बदल जाने से उतनी तकलीफ नहीं होती जितनी किसी अपने के बदल जाने से होती है। आप अगर किसी को छोटा देख रहे हो तो आप उसे या तो दूर से देख रहे हो या अपने गुरूर से देख रहे हो। सब्दों में धार नहीं आधार होना चाहिए क्योंकि जिन सब्दों में धार होती है वह मन को काटते हैं और जिन सब्दों में आधार होता है वह मन को जीत लेते हैं कभी खुशाल, कभी उदास, कभी जीत तो कभी हार होगी, या जिन्दगी की सरक है दोस्त, धीरे धीरे ही पाड़ होगी, जिसके साथ बात करने से ही खुशी दोगुनी और दुख आधा हो जाए, वही तो अपना है, बाकी तो बस दुनिया है, बहुत ही आसान है जमीन पर मक बना लेना, किसी के दिल में घर बनाने में पूरी जिन्दगी बीच जाती है,